हेलो दोस्तो मेरा नाम है हरी और आप सभी का हूम रेसेपी चानल में स्वागत है आज मैं आपको बच्चों का पसंदिदा गेहूं के आटे का हेल्दी नस्ता बना के दिखाने वाला हूँ जिसे देखकर आप रोटी या चपती बनाने के बाद जो आटा बचता है उस आटे स यह नस्ता बना कर गर में सबको खिलाईए और देखिए बच्चे तो बच्चे बड़े भी बड़े प्यार से खाएंगे तो फिर चले फटा फट बनाना शुरुक करें दोस्तो वीडियो के शुरुआत में हमें सबसे पहले आटा लगाना है तो उसके लिए यह लिया है मैंने लगबग एक कब गेहूं का आटा अब स्वादा नुसार नमक डालके थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आटा लगाएंगे जैसे कि रोटी चपती के लिए लग आट का ही बचा हो उस बचे हुए आटे का इस्तिमाल करके आज जो हम नस्ता बनानी वाले है वैसा नस्ता बना के आप खा भी सकते हो और सब को खिला भी सकते हो तो यहाँ पर मेरे पास बचा हुआ आटा नहीं था इसलिए मैंने ऐसे फ्रेश आटा लगा कर लिया है तो ऐ इसे आटा लगाने के बाद या बचे हुए आटे को लेकर सीजर की हल्फ से इस तरह कट करते जाए तो यहाँ पर मैं आपको थोड़े से ही पिसेस कट करके दिखाने वाला हूँ बाकि हम बाद में कट करेंगे तो इस तरह सेम प्रोसेस करके आप सभी पास्ता एक साथ कट क चला के पानी में उबालाने का इंतजार करेंगे और जैसे ही पानी में उबाला जाए तब डलना है जो हमने पास्ते को काट कर लिया था उसे दोस्तो अगर अपने पास्ते को एक साथ काट कर लिया है तो उन सब को पानी में डाल दीजिए या नहीं काटा है तो आप मेरी त सेधा पानी में काटते जाईए दोस्तों आप इस बात का ध्यान जरूर रखे कि काटते समय ग्यास की फ्लेम को मीडियम ही रखना है क्योंकि धीमी आज पर ये एक दूसरे को चिपक जाएंगे और दूसरी बात ये है कि इसे ना ज्यादा जाडा और ना ही ज्यादा पतला काट कर लीजिए और काट लेने के बद हमें इसे मीडियम फ्लेम पे लगबख चार से पाच मिनिट तक पका कर लेना है और बीच बीच में एक या दो बात चमच चलाना है जैसे कि आप देख सकते हो कि इसे मैंने गड़ी में देखकर पाच मिनिट तक बोईल करके लिया है और ये अच्छे से पक भी चुका है तो इसे ऐसे पानी में से निकालके पानी को अच्छे से ड्रेन आउट करके पस्ते को साइड में रखक कड़ाई में लगबख दो या तीन चमच तेल डालके गरम करके लेंगे और जैसे ही तेल गरम हो जाए पहले डालना है फाइनली चौप किये हुए चार से पाच लसन और कदुकस किया हुआ आदा इंच अद्रक का टुकडा तो इन दोनों को डालते समय दोस्तो वीडियो शूट नहीं हुआ तो अद्रक लसन को पहले डालके बाद में डालिये बड़े बड़े टुकडों में कटा हुआ आदा पैज अभी पैज को भून कर लेते हैं दोस्तो यहाँ पर हमें पैज को ज़्यादा देर तक फ्राइन नहीं करना है बलके हलका सा कलर चेंज होने तक ही फ्राइन करेंगी आप व्योडियो में देख भी सकते हो के पैज थोड़ा सा ट्रांस्परेंट हुआ है तो अभी इसमें डलते हैं बड़े बड़े पिसेस में कटी हुई एक सिमला मिर्ची तो सिमला मिर्ची को भी हमें तब तक भून कर लेना है जब तक कि सिमला मिर्च सॉप्ट ना हो जाए दोस्तों आप चाहे तो आप आपके पसंद के नुसार कुछ और विजेटेबल डालना चाहते हो तो आप इसमें डाल सकते हो तो सिमला मिर्ज सॉप्ट होने के बाद हमें इसमें डलना है एक छोटा चमस सेजवान चटनी और सेम कॉंटिटी में रेट चिली सॉस अब आदा छोटा चमस सोया सॉस डालकर एक बड़ा चमस टोमेटो क्याचप डलना है अब थोड़ा सा विनिगर डालके थोड़ा ब्लेक पेपर पाउडर डलना है अब स्वादा नुसा नमक डालकर थोड़ा औरिगेन डालके दो चमस पानी डलना है और बाद में इन डाले हुए सबी चीजों को कुछ सेकन तक भून कर लेना है हाँ अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक और शेर जरू करे और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले ऐसे भून लेने के बाद हमें इसमें डलना है जो हमने आटे के पास्ते को बोईल करके लिया था उसे अभी इसे अच्छे से मिलाना है तो फ्लेम को मीडियम टू स्लो रख कर कुछ सेकन तक चमच चलाएंगे दोस्तो ज़्यादा देर तक हमें इसमें चमच नहीं चलाना है नहीं तो पास्ता प्यान को चिपक जाएगा तो थोड़ा सा चमच चलाके लाश्ट में थोड़ा हरा दनिया डाल कर मिक्स करिए और गर्मा गरम बच्चे हो या बड़े उन्हें नास्ते में परोसिए और देखिए बच्चे हो या बड़े प्लेट चाट चाट कर खाएंगे तो फिर मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में